नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ, स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस Video में। दोस्तों आज का जो Video है वो old model Bullet की wiring के ऊपर है। पूरी जानकारी, पूरी डिटेल में हम बात करेंगे। एक्चुअली ये टॉपिक मुझे इसलिए इम्पोर्टेंट लगा और ये विचार आया कि इसको आपके साथ में शेयर करना चाहिए, क्योंकि कल एक मेरे मिलने वाले हैं हमारे एरिया के, उन्होंने अपनी old model Bullet की जो wiring है 6 वाट से 12 वाट में कन्वर्ट करवाई। और यूँ भी मेरे को कई लोगों ने कमेंट्स भी किया है या रूटीन में भी मुझसे कई लोगों ने पूछा है कि wiring अगर हम रिप्लेस करते हैं, अपग्रेड करते हैं तो उसमें कितना क्या खर्चा आता है और क्या-क्या उसमें Procedure होती है। तो आज इसीलिए मैं ये Video बना रहा हूँ, एक डेडिकेटेड Video है पूरा इन्फॉर्मेशन वाला, और तो इसको बिना स्किप करे आप देखना, खास करके वो लोग जो old model Bullet जिनके पास में है। और दोस्तों उनके साथ में क्या हुआ है ये मैं आपको थोड़ा सा उसके बारे में बता देता हूँ। उन्होंने जो अपनी wiring है वो चेंज करवाई और उस wiring का जो चार्ज लिया, जिस मैकेनिक ने भी उस wiring को चेंज किया वो 6800 का किया। मेरी कल शाम को उनसे फ़ोन पे बात भी हुई थी, फिर मैंने उनसे रिक्वेस्ट भी किया कि उससे मैकेनिक से आप बात करो कि इतना चार्ज नहीं लगता, ये ओवर चार्ज है। मैंने उनको ये भी कहा कि आप आओ, अपन एक इस पर Video बनाते हैं और आपका जो अनुभव है वो आप बताओ। पर वो क्या है, किसान व्यक्ति हैं और अभी थोड़ा सा सीज़न चल रहा है, पानी गिर नहीं रहा है, तो वो व्यस्त थे और उन्होंने कहा कि मैं शाम को आऊँगा। तो मैंने कहा कि दिन में Video शूट करना है, तो फिर मैंने सोचा कि आपसे ही उनसे पूरी डिटेल लेके और Video में आपको मैं बता दूँ। 6800 का उन्होंने बिल पे किया है मैकेनिक से, मैकेनिक को। तो हम Video शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि अगर हम 6 वाट से 12 वाट में गाड़ी की wiring कन्वर्ट करते हैं तो उसमें क्या-क्या चीज़ें चेंज होती है और क्या उसकी Procedure रहती है। Video शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी एक लिस्ट बता देता हूँ कि 6 वाट से 12 वाट की जब हम गाड़ी बनाते हैं, wiring उसको चेंज करते हैं, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें चेंज होती हैं। सबसे पहले होता है हमारा wiring loom, wiring loom के बाद में magnet, magnet के बाद में magnet coil, magnet coil के बाद में बॉटल कॉइल, रेक्टिफायर, Battery और राइट और लेफ़्ट के हैंडल स्विच। इसके अलावा ऐसी कोई चीज़ नहीं है कि जो छः वाट से बारह वाट बनाने के लिए हमको ज़रूरी होती है। अब इसके बारे में मैं पूरी आपको डिटेल गाड़ी पे ले जाके बताता हूँ। तो दोस्तों ये old Bullet को तो आप सभी जानते ही हैं, इसमें कोई इसके आइडेंटिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है। ये गाड़ी है जिसको हमने, या कहूँ कि मैंने इसको 6 वाट से 12 वाट में कन्वर्ट किया था।
तो दोस्तों हम शुरू करते हैं सबसे पहले wiring loom से। देखिए wiring loom जो होता है ये है, इसमें 12 वाट का wiring loom है। 12 वाट के wiring loom में आप एक नोटिस करना एक चीज़ को कि जो, चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि wiring loom होता है ये 12 वाट का। 12 वाट के wiring loom इतना इजी है कि आप लाओ गाड़ी पे इसको लगाओ और इसकी पूरी कपलर टू कपलर इसमें या सॉकेट टू सॉकेट इसकी wiring कर दो। 12 वाट की wiring का एक सिग्निफिकेंट सबसे बड़ा ये होता है कि जो ये 6 वाट में होता है ये हट जाता है, यहाँ पर स्विच आ जाता है, क्योंकि 12 वाट की wiring में स्विच, जो चाबी का स्विच होता है वो यहाँ लगता है। मैंने लूम एक्सटेंशन करके और थोड़ा jugaad करके वापस पुराना वाला सिस्टम इसमें 12 वाट में लगा रखा है, तो इसमें कोई कन्फ्यूज़न मत रखना कि ये 6 वाट की है। ये एक्चुअली दूसरा jugaad है, वो मैं कभी और इस Video में आपसे बात नहीं करूँगा, किसी और Video में इसके बारे में बात करूँगा। तो wiring loom wiring loom हो, हो गया। उसके बाद में आती है इसके अंदर लगने वाला magnet, magnet और magnet के साथ में magnet coil जो कि होती है ये, मैं आपको निकाल के बता देता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये 4 वायर वाली magnet coil होती है, शायद आपको दिख नहीं रहा होगा। ये ये 4 वायर वाली magnet coil होती है। कितने आइटम हो गए? 4 आइटम हो गए, सॉरी 3 आइटम हो गए। wiring loom हो गया, magnet हो गया, magnet coil हो गई। इसके बाद में रेक्टिफायर लगता है। मेरी गाड़ी में रेक्टिफायर है नहीं, क्योंकि मैंने इसमें वो स्टैंडर्ड का इलेक्ट्रिसिटी अपने जो हेडलाइट कंट्रोलर है वो लगा रखा है। फिर आ गया Battery. Battery बदलनी होती है। कई लोग ऐसा करते हैं कि छः, आमूमन मतलब ज़्यादातर लोग यही करते हैं कि 6 वाट की गाड़ी में 12 वाट की Battery लगा के गाड़ी चलाते हैं। ये तो खैर मैंने इसको अलग से सेपरेट लगाया हुआ है। तो ये इस साइड की बात हो गई कि ये ये चीज़ें इसमें 12 वाट की जब wiring हम चेंज करते हैं तो इसमें लगती हैं। अब हम गाड़ी के उस साइड चलते हैं। उस साइड चलने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें ये स्विच भी चेंज होते हैं। स्विच राइट हैंड का नए मॉडल का लगता है जब हम 12 वाट की इसमें wiring लगाते हैं, और ये लेफ़्ट हैंड में भी जो पासिंग स्विच वाला जो पा, जो स्विच आएगा, जो मॉड्यूल आएगा वो इस टाइप का लगेगा। तो ये हो गए दोनों स्विच, लेफ़्ट का और ये राइट का। इसके बाद में क्या लगता है, एक इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप अंदर देख सकते हैं ये बॉटल कॉइल, ये छः वाट से बारह वाट की इसको करना पड़ती है। इसके अलावा इसमें कोई भी चीज़ नहीं लगती है, यहाँ तक कि जो फ्लैशर है ये है, सब कुछ कंप्लीट इसके wiring loom के साथ में लगा हुआ आता है। अगर आपके इंडिकेटर्स वगैरह लगे हुए हैं पहले से तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर इंडिकेटर्स लगाएंगे तो खर्चा बढ़ेगा। लेकिन जो मेरे परिचित थे उनकी गाड़ी में सब कुछ कंप्लीट था, क्योंकि उन्होंने भी एक बार 2010 में गाड़ी बनवाई थी और उसमें सब चीज़ें लगा रखी थी। उनको खाली wiring सिस्टम रिप्लेस करना था और 6 वाट से उसको 12 वाट में कन्वर्ट करना था। उसका चार्ज उन्होंने ले लिया छः हज़ार आठ सौ रुपये, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा था। तो अब मैं आपको इसका पूरा हमारे मध्य प्रदेश इंदौर का प्राइस बताऊंगा कि कितना है, और ज़्यादा इससे ज़्यादा कोई अंतर मुझे नहीं लगता कि ऑल ओवर पेन इंडिया में आएगा। तो दोस्तों अब बात करते हैं एक एक आइटम की विद प्राइस। सबसे पहले मैं बात करूंगा wiring loom की। wiring loom आता है दोस्तों आठ सौ रुपये का, आठ सौ से एक हज़ार रुपये का स्विस या यूएनओ मिंडा का। तो हमारे इंदौर में उसकी जो प्राइस है उसके हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ कि आठ सौ रुपये का wiring loom है, ग्यारह सौ रुपये की magnet coil है, सात सौ साढ़े छः सौ रुपये का magnet है, डेढ़ सौ रुपये का रेक्टिफायर है, तीन सौ चालीस साढ़े तीन सौ रुपये की बॉटल कॉइल है, दो सौ अस्सी और तीन सौ रुपये या तीन तीन सौ रुपये के राइट और लेफ़्ट के दोनों स्विच हैं। Battery अगर लगाना चाहो तो अपने हिसाब से हम लगा सकते हैं, लेकिन उनकी गाड़ी में Battery ऑलरेडी से बारह वाट की लगी हुई थी, नई Battery लगी थी, तो उसका उसका चार्ज का कोई सवाल ही नहीं उठता है। मैंने तो घर पे wiring पूरी चेंज कर दी थी, लेकिन अगर मैकेनिक से करवाते हैं तो पाँच सौ रुपये हार्डली मैकेनिक का जो है उसकी लेबर चार्ज होगी। तो मोटा मोटा होता है कोई सैंतीस सौ, छत्तीस सैंतीस सौ रुपये का होता है, लेकिन चार्ज किया गया है छः हज़ार आठ सौ रुपये का। तो ये थोड़ा सा नागवार लगा मुझे, और मैं इस Video के माध्यम से भी सबको अवेयर करना चाहूँगा कि आप हंड्रेड परसेंट मैकेनिक पे भरोसा करने से पहले थोड़ा अपने विवेक से काम लें। old model Bullet का अगर कोई काम है तो कोशिश करें कि खुद ही कर ले, क्योंकि आजकल बहुत कम एक्सपर्ट लोग ऐसे बच बचे हुए हैं जो कि आपको सही गाइडेंस देंगे या सही मार्गदर्शन देंगे। ज़्यादातर होता ये है कि आप बस उनके बहका मतलब उनके कहे के अनुसार चलो और अंधाधुंध चार्ज करते जाते हैं। तो और उन लोगों को भी मैं कहूँगा कि भाई इतना ओवर चार्ज करना अच्छी बात नहीं है, जो वाजिब दाम है वही लगाया करो और जो जो ईमान का काम है वही किया जाना चाहिए। तो ये एक थोड़ा सा संक्षिप्त में एक Video था, अवेयरनेस का भी था, wiring के बारे में जानकारी भी दी थी। इसमें कोई wiring ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। जिन लोगों ने मुझे कमेंट किया है उनको भी मैं यही कहूँगा कि इसकी wiring को निकालना और रिप्लेस करना बहुत ही इजी है अगर आपके पास में ये पाँच छः चीज़ें हैं तो। कपलर टू कपलर होती है wiring, कोई दिक्कत नहीं है, केवल magnet और कॉइल की सेटिंग में थोड़ी सी दिक्कत आती है। अगर आपने की हुई है तो कोई आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। मैंने खुद ने घर पे कर दी थी ये सब। wiring loom जो मैंने आठ सौ रुपये आपको प्राइस बताई है, उस wiring loom में रियर ब्रेक बत्ती के स्विच, फ्रंट के, उसका जो फ्यूज़ है, फ्यूज़ बॉक्स और फ्लैशर, ये सारी चीज़ें इंक्लूड है, न कि एक्सक्लूड है। सभी चीज़ें लग के आएगी। तो ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ आप सभी से किसी नए Video में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों तब तक के लिए thank you very much. अपना ध्यान रखिए, गाड़ी चलाते समय सीट बेल्ट और हेलमेट ज़रूर पहनिए।